किस किस को ना साउथ हिनन खाना बहुत पसंद है पर उसे बनाना और उसके बनाने की प्रोसेस में वेट करना बिल्कुल भी पसंद नहीं है तो यहां मैंने बनाया है इंस्टेंट रवा इडली और वह भी निकी कितना सॉफ्ट स्पॉंजी और मज़ेदार बना है और आपको ना इसके टेस्ट से बिल्कुल लगेगा ही ने कि इंस्टेंट मिक्स से मैंने बनाया है बहुत ही टेस्टी था तो चलिए अब हम वीडियो को स्टार्ट करते है तो सबसे पहले मैंने यहां पे लिया है इंटिया रवा इडली मेक्स आपको बता है इडली बहुत तरह की आती है तो यह 500 ग्राम का पैक है यहां सिर्फ कर्ड एड़ प्रना है और पंदा मिनट में रेसिपी बन जाएगी यहां पर इसका वेट लिखा हुआ है यहां इसका प्राइस है 115 उपे और यह तीन इजी स् अबर के हम डाल देंगे इडली मिक्स तो आधा कप हम डालेंगे खटा दहीं अगर खटा दहीं आपके पास नहीं है तो नॉम्मल दहीं में अब भलकाव सामर डाल के उसे बाहर रखें फ्रिज में ना रखें तो यह आदे बहुने घंटे में खटा हो जाएगा तो अब मैं इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे और ठके से एक मिनट के लिए अलग रखेंगे जैसा इंस्ट्रक्शन पे लिखा हुआ है अगर वीडियो अच्छे लग है तो इसे लाइक करना चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना तो देखें एक मिनट के बाद मैंने इसमें डाला है अच्छे से मिक्स करेंगे अगर आप चाहे न तो इस टाइम आप बारीग बारी काट के इसमें हरा धनिया डाल सकते हैं वह भी आपको टाक पे लिखा हुआ दिख जाएगा तो यह सेकिंड इंस्ट्रक्शन थी जो हमने फॉलो की है तो अब इसे अच्छे से मिक्स करेंगे तो मिनट के लिए लग देंगे और जब तक दो मिनट होते हैं हम अपने वैसल को रेडी कर लेते तो में पस वैसल नहीं है एडली का में पास यह स्टैंड है आप चाहें तो इसे ग्रीस कर लें बढ़ अगर ऐसे होल्स वाला स्टैंड आपके बास आपके पास तो उसे पतल में वैसल में या अपने स्टैंड में पैटर को डालेंगे तो पैटर आपको बहुत नहीं डालना है थोड़ा डालना है मतलब एक टेबल स्पून भी अगर आप इसमें डालोगे ना तो वह भी बहुत बढ़िया रहेगा और क्योंकि अच्छी घासी ना फूल जाती है तो देखे इस तरह से ना मैंने सारे जो लेर्स थे वह फिल कर दें अच्छे से तो आप भी कर दीजे और जब तक यह हो रहा है ना तब तक आप अगर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना और हमें सोच रही हो कि ऐसे ना रीडी टू मीट जो रेसिपीज होती ह तो ऐसी सीरीज में जरूर अपने चैनल पर करूँगी तो ऐसी दिखे मैंने सारे अपने लेर्स रीडी कर लिए हैं और दूसरी तरफ मैंने ना पानी भी बॉइल करने के लिए रखा तो जो अच्छे से बॉइल हो रहा है अपने स्टैन को इसमें रग देंगे ढग देंग कि लगा हूँ आ रहा था तो मैंने उसे और दो मिनट के लिए स्टीम होने दिया और दो मिनट के बाद मैंने इससे बहार निकाल दिया तो आपको अपना इंस्टेंटली इससे डीमोल्ट नहीं करना है आप लिएर्स जितनी भी है आपके स्टैन में उन्हें आप सेपरेट ताकि यह जल्दी से हल्की ठंडी हो जाए और हल्का सथना होने के बाद ही आपने इसे डी मोल्ड करना है और मैं सही बता हूं यह जो इडली सांभर यह काफी हल्दी फूड और बिक्विस्ट में काउंट होता है तो यह मस् ट्राय है आपको आना चाहे बनाना अगर नहीं आत इसे अब एकदम से रिमोल्ड नहीं करना है हम थोड़ी देर वेट करेंगे और थोड़ी देर वेट करने के चक्कर में एक प्लेटी घायब होगी तो यहां देखे मैंने इसे बहुत आराम से रिमोल्ड के लिया कोई नाइफ कोई ओई की ज़रूरत नहीं पड़ी और देख कि मैं पैसे ही बिलकुल अपनी इडली बना लूँ तो अच्छी लग रहे थी मज़ेदार थी और मैंने पहली बार घरपी इंस्टेंट मिक्स से इडली बनाई थी बहुत ही बढ़िया बनी थी तो स्पोंजी भी बने थी ब्रेक्सिस्ट में वैसे भी अच्छा लगता है य बस हमारी सारी इडली बन के तयार होगी बहुत ही मज़िदार और बहुत ही स्पोंजी थी आप इसे चटनी के साथ सांबर के साथ या आप इसे वैसे भी ट्राय कर सकते क्योंकि इसमें ना मिक्स में कुछ फ्लेवर्स डाले होते हैं तो अगर वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना कॉमेंट सेक्षिन में मुझे बताना वीडियो कैसी लगी और हां मुझे इंस्टेग्राम और पेस्टुक पे जरूर फॉलो करना मैं हैंडल आपको दिखा दूँगी हां पर दिख रहे होंगे आपको स्क्रीन पे और साथ में आप रिदन रेसिपी की मेरी वेबसाइट जरूर चैक आउट करेंगे तो अब मिलते हैं नहीं वीडियो में तब तक के लिए देखिए बाबाई